Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में 27 अगस्त के मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। और जो लोग नए हैं उनको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, हमें पहला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कितने नए जिले बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो अभी तक लद्दाख में कितने जिले थे? दो जिले थे। अब कितने जिले बनाने की घोषणा की गई है? तो पाँच और नए जिलों बनाए की घोषणा की गई है। पाँच नए जिले और बनाए जाएँगे, तब जिलों की संख्या हो जाएगी यहाँ पे सात। अब पाँच कौन नए जिले बनाए गए हैं उनके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो ये पाँच जिले हैं जास्कर, द्रास, शाम, नुब्रा और चांगथांग। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, यूनिफाइड पेंशन स्कीम लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? महाराष्ट्र। अगला प्रश्न यहाँ पे, विज्ञान धारा योजना किस विभाग के तहत आती है? तो विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत। भारत के पहले रीयूजेबल हाइब्रिड रॉकेट का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है? तो यह किया गया चेन्नई में। कहाँ पे? चेन्नई में। हाल ही में बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? फारूक अहमद को। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप 2024 में भारतीय टीम ने कौन सा पदक जीता है? रजत पदक जीता है। कौन सा पदक? रजत पदक। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के पहले सोलर विलेज का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो यह किया गया सोलापुर में। कहाँ पे? सोलापुर में। हाल ही में नए केंद्रीय गृह सचिव के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? गोविंद मोहन ने। गृह सचिव बनाया गया है हाल ही में किनको? गोविंद मोहन को। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एम सुरेश को। एम सुरेश को।
उसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पे, नैसकॉम के मनोनीत अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? राजेश नाम्बियार को, राजेश नाम्बियार को। अब यहाँ पे इलेवन नंबर क्वेश्चन है, आगामी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन बांग्लादेश की जगह अब किस देश में किया जाएगा? तो यह किया जाएगा यूएई में। कहाँ पे? यूएई में। पेरिस पैरालंपिक 2024 के लिए भारतीय दल के सेफ डी मिशन के रूप में किसे नामित किया गया? सेफ डी मिशन के रूप में नामित किया गया सत्य प्रकाश सांगवान को। उसके बाद अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, पेरिस पैरालंपिक्स 2024 के उद्घाटन समारोह के लिए भारत के ध्वजवाहक के रूप में किसे चुना गया? सुमित अंतिल को। अगला क्वेश्चन है, पूर्व प्रधानमंत्री सलीम अल हुस किस देश में सेवा कर चुके थे और हाल ही में उनका निधन हो गया? तो यह सेवा कहाँ पे कर चुके थे? लेबनान के मतलब पूर्व प्रधानमंत्री थे। अगला क्वेश्चन है, छोटे और ग्रामीण उधारकर्ताओं को निर्बाध क्रेडिट पहुंच प्रदान करने के लिए आरबीआई ने हाल ही में किस पहल का पायलट किया? मतलब किस पहल का शुरुआत किया है? तो वह थी यूनिफाइड लेंडिंग इंटरफेस यूएलआई पहल। हाल ही में बढ़ते सैन्य तनावों के बीच किस देश ने नए आत्मघाती ड्रोन का अनावरण किया? यह किया उत्तर कोरिया ने, उत्तर कोरिया ने। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, badminton Asia championship U fifteen gold किसने जीता? तन्वी पात्री ने, तन्वी पात्री ने। अगला क्वेश्चन है, जस्टिस हेमा कमेटी की रिपोर्ट में किस फिल्म इंडस्ट्री में व्यापक यौन उत्पीड़न, शोषण और भेदभाव का खुलासा हुआ है? तो जस्टिस हेमा कमेटी की जो रिपोर्ट आई है वह आई है मलयालम सिनेमा के बारे में, मलयालम सिनेमा के बारे में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मीडिया और मनोरंजन उद्योग के वैश्विक प्रभाव को बढ़ाने के लिए पहला विश्व ऑडियो विजुअल और मनोरंजन शिखर सम्मेलन की मेजबानी करने जा रहा है। यह आयोजन 20 से 25 नवंबर 2024 को आयोजित किया जाएगा, जिसमें बैंड की लड़ाई और भारत का सिम्फनी प्रतियोगिता जैसे कार्यक्रम शामिल होंगे, जो आधुनिक और पारंपरिक भारतीय संगीत का जश्न मनाते हैं। यह महत्वपूर्ण शिखर सम्मेलन किस स्थान पर आयोजित होगा? तो यह आयोजित होगा गोवा में। कहाँ पे? गोवा में। और यहाँ पे ट्वेंटी नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, अडानी पावर लिमिटेड द्वारा सुपर क्रिटिकल थर्मल पावर परियोजनाओं के लिए ग्यारह हज़ार करोड़ से अधिक के अनुबंध को किस कंपनी ने हासिल किया? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड ने।